जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, परिवार के साथ खुश होंगे। तो दोस्तों, आप यात्रा वाली वीडियो देखते रहते हैं, कहाँ यात्रा करना, कैसे यात्रा करना, ट्रेन से, बस से या फिर फ्लाइट से। तो अधिकतर सब लोग ट्रेन से यात्रा करते हैं। बाई चांस कभी-कभी ऐसा आ जाता है कि टिकट हमने बुक कर दिया है और उसको अब कैंसिल करना है, तो हम कैंसिल करना इस वीडियो में बताएंगे कि आप किस प्रकार से कैंसिल कर सकते हैं IRCTC के जो ऐप है आपके मोबाइल में उसके माध्यम से। तो चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों, आपने टिकट बुक आपके जो मोबाइल ऐप है उसके माध्यम से किया है, तो उसी के माध्यम से आप जो उसको कैंसिल भी कर सकते हैं। तो आपको आपके जो ऐप है उस पर आना है, जैसे कि ये आप देख पा रहे हैं IRCTC का ऐप है, इस पर आप एक बार टैप करेंगे यानी कि क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रेन और ऊपर ही ऊपर लिखा है लॉगिन। तो आपको जो है लॉगिन पे क्लिक करना है। तो चलिए लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं और इसको लॉगिन कर लेते हैं। आप भी लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद थोड़ा सा समय लेता है और फिर उसके बाद जो है ये खुल जाएगा। खुलने के बाद आप देख सकते हैं बुक ट्रेन के नीचे लिखा है कैंसिल टिकट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर देंगे, जितने भी टिकट आपने बुक किए होंगे वो आ जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आ चुका है। तो इस पर आपको एक बार टैप करना है, ये पूरी जानकारी आ जाती है। करने के बाद ये पूरा खुल जाता है, कितने लोगों का टिकट था, ट्रेन क्या है, PNR नंबर, सारी चीज़ें आ जाती हैं। और उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है, जितने पैसेंजर का आपको ticket cancel करना है या सभी करना है, तो आपको इनको सिलेक्ट करना है, यानी कि ऑल सिलेक्ट कर देना है। जो डिब्बा बना है, बॉक्स बना है, उस पर आपको टिक कर देना है। और टिक करने के बाद नीचे लिखा है रेड कलर में कैंसिल टिकट, उस पर आपको क्लिक करेंगे। एक बार आपसे कंफर्मेशन पूछेगा तो कंफर्म आप कर देंगे, तो ये आपका टिकट जो है कैंसिल हो जाएगा। आपके मोबाइल पर मैसेज एस एम एस आ जाएगा और कितना अमाउंट आपको रिफंड होगा ये भी आपके आ जाएगा। हम आपको बता दें, वेटिंग है तो साठ रुपये कटेगा, कंफर्म है तो एक सौ बीस कटेगा स्लीपर का, और आपको तीन से चार दिन में ये रिफंड हो जाएगा। और इसी में जो है कैंसिलेशन के रूल्स हैं वो आप पढ़ेंगे तो आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।